सो हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल। तो यदि आप एक क्रिएटर हैं तो आपके दिमाग में ये सवाल तो जरूरी आता होगा कि जब भी हमारा YouTube channel monetization के लिए अंडर रिव्यू में जाता है, हमारे YouTube channel को मोनेटाइज होने के लिए कितना टाइम लगता है या फिर कितने समय या कितने दिनों तक जो हमारा YouTube channel है वो अंडर रिव्यू में रहता है, जिसके बाद हमें YouTube की तरफ से फाइनल जो भी उनका जवाब होता है वो मिलता है कि हमारा YouTube channel यहाँ पर मोनेटाइज होगा या नहीं होगा, क्या-क्या चीजें वो यहाँ पर आपके YouTube channel में चेक करता है। और इस वीडियो के लास्ट में मैं आप सभी लोगों को ये भी बताऊंगा कि आखिर वो कौन से ऐसे कारण हैं जिनकी वजह से जो आपका एप्लीकेशन है उसका रिजल्ट आने में यहाँ पर टाइम लग रहा है। सो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, बहुत ही ज्यादा काम की होने वाली है। और अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्द से लाइक कर दीजिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दीजिए। सो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो अगर हम बात करें कि हमारा जो मोनेटाइजेशन का एप्लीकेशन होता है वो किस तरह से प्रोसेस होता है या किस तरह से चेक किया जाता है। इसमें देखिए यहाँ पर YouTube का जो ऑटोमेटेड सिस्टम होता है और जो ह्यूमन रिव्यूअर्स होते हैं। अब हम थोड़ा सा बात कर लेते हैं कि आखिर आपके YouTube channel पर जो है वो क्या-क्या चीजें चेक की जाती है। तो देखिए सबसे पहली चीज तो वो आपके YouTube channel का मेन थीम चेक करता है कि आपके YouTube channel का जो कंटेंट है वो मेन किस बारे में है। सेकंड चीज ये होती है कि आपके YouTube channel पर जो भी आपकी मोस्ट व्यूड वीडियोस हैं वो कौन-कौन सी हैं। थर्ड चीज ये कि न्यूएस्ट वीडियो आपने किस तरह की अपलोड कर रखी है, हाल ही में आपने अपने YouTube channel पर जो भी वीडियोस अपलोड की है वो किस तरह का कंटेंट है। Biggest portion of watch time, यानी आपने अपने YouTube channel पर जो भी वॉच टाइम कलेक्ट किया है 4000 घंटों का वॉच टाइम या उससे ज्यादा, जिसके थ्रू आपने मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई किया है, इसका जो बिगेस्ट पोर्शन है वो आपने किस तरीके से कंप्लीट किया है। वीडियो मेटा डाटा, जिसमें आप सभी लोगों के टाइटल, थंबनेल और डिस्क्रिप्शन तीनों चीज जो है वो इंक्लूडेड होती हैं कि आपने अपने YouTube channel पर जो भी वीडियोस अपलोड की हैं उनके टाइटल आपने किस तरह के लिखे हैं, थंबनेल किस तरह के लिखे हैं और डिस्क्रिप्शन किस तरह के लिखे हैं। अब बात करते हैं कि आखिर यहाँ पर जो रिव्यू प्रोसेस होता है उसमें कितना टाइम लगता है और यहाँ पर YouTube की तरफ से कितना मोस्टली मैक्सिमम टाइम बताया गया है जिसके अंडर में आपको आपका जो भी रिजल्ट होगा वो देखने को मिल जाएगा। तो सबसे पहली चीज है वो है एप्लीकेशन वॉल्यूम। तो बेसिकली इसका मतलब यही है कि यदि बहुत बड़ी मात्रा में लोग जो है वो यहाँ पर मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई करते हैं, इस वजह से टाइम लग सकता है। दूसरा है सिस्टम इश्यूज। मान लीजिए जो भी उनके ऑटोमेटेड सिस्टम है या फिर जो भी यहाँ पर उनका ह्यूमन रिव्यू वाला प्रोसेस है, यदि इस सिस्टम में कोई भी प्रॉब्लम आती है या दिक्कत आती है तो इसकी वजह से भी टाइम लग सकता है। थर्ड है यहाँ पर रिसोर्स लिमिटेशन। जाहिर सी बात है कि यदि बहुत सारे एप्लीकेशंस यहाँ पर आ जाते हैं या नहीं भी रहते हैं तो कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि यहाँ पर रिसोर्सेज की भी कमी हो जाती है। मान लीजिए यूट्यूब के पास ह्यूमन रिसोर्सेज ही नहीं है या जो उसका ऑटोमेटेड सिस्टम है वो इतना ज्यादा नहीं है कि बहुत ही बड़ी मात्रा में चैनल्स को रिव्यू कर सके, तो एक रिसोर्स लिमिटेशंस की वजह से भी आपको यहाँ पर जो है वो टाइम लग सकता है। इसके अलावा दोस्तों लास्ट जो रीजन है वो यूट्यूब ने बताया है कि बहुत सारे ऐसे चैनल्स होते हैं जिन पर जो मल्टीपल रिव्यूअर्स होते हैं उनके अपने मल्टीपल रीजंस होते हैं उस YouTube channel को मोनेटाइज करने के या ना मोनेटाइज करने के, जिस वजह से उस पर्टिकुलर मोनेटाइजेशन एप्लीकेशन पर कई बार विचार किया जाता है कि इसे YouTube पार्टनर प्रोग्राम में शामिल किया जाए या नहीं किया जाए। इस वजह से भी कई बार जो YouTube चैनल के मोनेटाइजेशन होते हैं इनेबल होने में काफी ज्यादा टाइम लग जाता है। अब यहाँ पर अगर हम YouTube के माने तो YouTube का कहना यह है कि टिपिकली एक मंथ का टाइम लग जाता है किसी भी YouTube चैनल के प्रॉपर मोनेटाइजेशन के इनेबल होने या ना होने में, जो भी रिजल्ट होगा वो आपको पता चलने में। अब यहाँ पर देखिए बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनका एक महीने से बहुत पहले भी मोनेटाइजेशन इनेबल हो जाता है, लेकिन जो मैंने इसमें कारण बताए हैं उन कारणों की वजह से यदि डिले होता है तो यूट्यूब के अकॉर्डिंग मैक्सिमम एक महीने तक का यहाँ पर टाइम लग सकता है आपका जो भी रिजल्ट होगा मोनेटाइजेशन का वो प्रॉपर आने में। सो वीडियो कैसा लगा हमें जरूर बताएं, अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दीजिए। सो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.